हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है जी आप लोगों के? हाँ जी, आई होप तो सब बढ़िया होंगे। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बच्चों के माइंड में घूम रहा है, मेरे पास कई सारी क्वेरीज भी आती हैं, कुछ पिछले कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन घूमे जा रहा है, जैसे कि आपने थंबनेल में भी देख लिया, तो मुझे लगा कि इसके बारे में एक वीडियो बनानी जरूरी हो गई है। क्वेश्चन क्या है सर कि हम face to face classes join करें, video lectures ज्वाइन करें, या फिर आजकल एक online classes चल गई हैं, online classes को ज्वाइन करें। देखो तीनों चीजें अलग हैं, face to face classes, video lectures and online classes. देखो face to Face में क्या होता है, face to Face में जैसा कि आप लोगों को पता है कि भाई टीचर के पास जा रहे हैं, ट्रैवल करके कोचिंग इंस्टीट्यूट में जा रहे हैं और वहां पर टीचर हमें सामने दिख रहा है और हम पढ़ाई कर रहे हैं, that is known as face to face classes. Video lectures का मतलब होता है रिकॉर्डेड लेक्चर्स, मतलब जो टीचर है वो आपको recorded lecture, pre recorded lectures आपको प्रोवाइड कर रहा है। किसी भी मोड में हो सकता है, चाहे वो google drive की फॉर्म में हो, चाहे वो pendrive की फॉर्म में हो, तो वो आप अपने घर पे बैठकर देख रहे हैं, that is known as video lectures. और online classes क्या है? Online classes is just like a face to face classes, लेकिन इसमें डिफरेंस क्या है, इसमें आपको कहीं जाना नहीं है और टीचर आपके सामने खड़ा नहीं है, सिर्फ टीचर आपसे कनेक्टेड है, लाइव कनेक्टेड है थ्रू ऑनलाइन मोड। जैसे कि कई सारे प्लेटफॉर्म है, जूम हो गया, गूगल मीट हो गया, सब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, तो इसके थ्रू टीचर आपसे कनेक्टेड है। अब कंफ्यूजन ये आती है कि सर हम face to face classes join करें, video lectures ज्वाइन करें या ऑनलाइन लेक्चर्स ज्वाइन करें। देखिए ये कोई वीडियो एक स्पेसिफिक नहीं है किसी पर्टिकुलर कोर्स के लिए, चाहे वो बच्चा ca कर रहा हो, चाहे वो CS कर रहा हो, चाहे वो CMA कर रहा हो, चाहे वो Bcom कर रहा हो, और चाहे वो बच्चा इलेवन ट्वेल्थ में क्यों ना हो, आजकल हर चीज में ये तीनों मोड में क्लासेस अवेलेबल हैं। अब कंफ्यूजन आती है कि सर हम किस टाइप की क्लासेस को ज्वाइन करें जिससे हमें ज्यादा बेनिफिट पहुंचे। देखो तीनों मोड के अपने कुछ एडवांटेजेस हैं, कुछ डिसएडवांटेजेस है। यहां पर देखो कंप्लीटली मैं अपनी कोई भी मार्केटिंग नहीं करूंगा आपके सामने, तो बेझिझक होकर रहिएगा, मैं किसी भी टाइप की मार्केटिंग नहीं कर रहा, क्योंकि सर मैं तीनों मोड में पढ़ाता हूं, मैं तीनों मोड में पढ़ाता हूं, तो मैं ये नहीं बोलूंगा कि आप मेरी ये वाली क्लास ज्वाइन करिए वो करिए। मैं आपको एक जनरल गाइडेंस देना चाहता हूं कि आपको किस टाइप से अपना डिसीजन लेना चाहिए। एट द एंड डिसीजन आपका खुद का होगा। एंड में मैं आपको अपना ओपिनियन बता दूंगा कि मेरे हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, बाकी एट द एंड डिसीजन आप लोगों का खुद का होगा। तो एक एक करके मैं कुछ पैरामीटर्स लेके चलूंगा जिसमें आपको तीनों की क्लासेस के बारे में बताऊंगा कि face to Face में क्या होता है, वीडियो में क्या होता है और ऑनलाइन लेक्चर्स में क्या होता है। देखो पहले तो थोड़ा सा चीजों को सेग्रीगेट करते हैं। अगर मैं फाइनल लेवल के स्टूडेंट की बात करूं, फाइनल लेवल मतलब जो बच्चा ca फाइनल में है, CMA फाइनल में है या CS फाइनल में है, वो बच्चा तो सर ऑटोमेटिकली वीडियो लेक्चर्स पे शिफ्ट हो रहा है। रीजन क्या है? क्योंकि फाइनल लेवल के बच्चे के पास इतना टाइम नहीं होता, क्योंकि उसकी आर्टिकलशिप भी चल रही होती है, इंटर्नशिप ट्रेनिंग भी चल रही होती है, ऑफिस होता है उसका, कोर्स कंटेंट बहुत ज्यादा होता है, तो वो नहीं चाहता और वो स्मार्ट इनफ होता है डिसीजन लेने में, उसको पता होता है कि मेरे को कैसे वीडियो लेक्चर से ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, वो अपने आप ही वीडियो लेक्चर में शिफ्ट हो रहा है। तो फाइनल लेवल का 70% मैं कह सकता हूं क्राउड वीडियो लेक्चर में शिफ्ट हो चुका है। कंफ्यूजन आती है सर सीए फाउंडेशन, मतलब CA CA CMA foundation level के बच्चों को और इंटरमीडिएट लेवल के बच्चों को कि उनको डिसीजन लेने में थोड़ी दिक्कत आती है, और इलेवन ट्वेल्थ भी, क्योंकि सर उनके पास टाइम की अवेलेबिलिटी है, वो face to face ट्रैवल करके कोचिंग जा सकते हैं, तो उनको ये लगता है कि face to Face ले लो ज्यादा बेटर है, वीडियो लेक्चर्स में क्या करेंगे, मतलब एक कहते हैं ना पुरानी धारणा सी बनी हुई है, तो इस वजह से उनको डिसीजन लेने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। देखो इसमें भी अगर कोई बच्चा रेगुलर कॉलेज का है, जिसको पता है कि मेरा पूरा टाइम कॉलेज में लगा जाएगा, तो वो अपने आप ही चुपचाप वीडियो लेक्चर में शिफ्ट हो जाता है। लेकिन जो बच्चा कॉरेस्पॉन्डेंस से पढ़ाई कर रहा है, जिसके पास घर में टाइम की अवेलेबिलिटी अच्छी खासी है, वो ज्यादा कंफ्यूज रहता है कि मैं किस टाइप से डिसीजन लूं। तो मैं आज आपको यहां पर कुछ हेल्प कर दूंगा कि आपको किस हिसाब से डिसीजन लेना पड़ेगा, डिसीजन लेना चाहिए। अच्छा, पहली चीज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्रेस द बेल आइकन। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना ताकि सब तक ये मैसेज पहुंच सके। सो आइए जी डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। तो पहला पॉइंट, पहला पॉइंट जिस बेस पे मैं इसको डिस्टिंग्विश करूंगा is your travelling time. Travelling time देखो, face to face classes, video lectures और ऑनलाइन लेक्चर्स, ठीक है, शॉर्ट में लिख दिया, आई होप समझ जाओगे आप। ट्रैवलिंग टाइम, अगर मैं face to Face की बात करूं तो सर face to Face में आपको कोचिंग इंस्टीट्यूट तक जाना पड़ेगा। ज्यादातर कोचिंग इंस्टीट्यूट आपको लक्ष्मी नगर साइड पे मिलेंगे या पीतमपुरा साइड पे मिलेंगे। तो जहां भी आप हो, मान लो आप सेंट्रल लोकेशन पे हो तो सर आपको लक्ष्मी नगर जाना पड़ेगा, फिर पीतमपुरा जाना पड़ेगा, तो हर जगह ट्रैवलिंग टाइम है, मेट्रो की कनेक्टिविटी है। तो मैं कह सकता हूं कि face to Face क्लासेस में जाने में आपका huge travelling time is involve, बहुत ज्यादा ट्रैवलिंग टाइम इन्वॉल्व हो जाता है। इतना ट्रैवलिंग टाइम इन्वॉल्व हो जाता है और कि बच्चा उस ट्रैवलिंग टाइम में अपना एक लेक्चर कंप्लीट कर सकता है। मतलब आने जाने में मैं ये देखता हूं कि बच्चा इतनी दूर से आ रहा है, एक एक दो दो घंटे इन्वेस्ट करके आ रहा है। तो सर ये सबसे ज्यादा बड़ा ड्रॉबैक है face to Face क्लासेस का कि ट्रैवलिंग टाइम बहुत ज्यादा होता है। वीडियो लेक्चर्स में सर किसी भी टाइप का कोई ट्रैवलिंग टाइम नहीं, क्योंकि आपको अपने घर पे कंफर्टेबल प्लेस पे बैठ के लेक्चर्स देखने हैं।
अगेन ऑनलाइन लेक्चर्स में भी आपका कोई ट्रैवलिंग टाइम नहीं है, आपको आपके घर पर ऑनलाइन लेक्चर्स मिलेंगे। सर ऑनलाइन लेक्चर्स अब ज्यादा प्रमोट हुआ है क्योंकि because of this corona virus situation, क्योंकि सारे जितने भी face to face टीचर्स थे उन सबको अपने कोर्स कंप्लीट कराने थे, सबने एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म सेलेक्ट कर लिया है। और सर सच बता रहा हूं मैं, future is video lectures and online classes only. Face to face classes धीरे धीरे खत्म हो जाएंगी, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि मैं इतना इतना ट्रैवलिंग टाइम लगा के जाऊं। बस ये है कि थोड़ी सी अवेयरनेस की कमी है, बच्चों के नॉलेज की कमी है, तो वो चीज मैं आपकी यहां पर क्लियर करता हूं। तो ट्रैवलिंग टाइम हमने डिस्कस किया, बहुत ज्यादा ट्रैवलिंग टाइम इन्वॉल्व होता है face to Face क्लासेस में। video lectures online classes में ट्रैवलिंग टाइम होता ही नहीं है, क्योंकि घर पे आपको बैठ के लेक्चर्स देखने हैं। दूसरा parameter is your batch size. देखो अगर मैं बैच साइज की बात करूं तो सर हम अप-, अपने टाइम की बात करते हैं, जब हम पढ़ा करते थे, जब मैं अपनी ca की कोचिंग लेता था तो सर face to Face में बैच साइज बहुत बड़ा होता था। मैंने 400-500 बच्चों के बीच में बैठ के भी क्लासेस करी हुई हैं, इतना इतना ह्यूज बैच साइज होता था। लेकिन आज के टाइम में वो चीज खत्म हो गया क्योंकि मार्केट में कंपटीशन बहुत ज्यादा आ गया है, बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स हैं, इतनी बड़ी मार्केट हो गई है टीचिंग की, तो सर वो वाली चीज तो खत्म हो गई है। पहले लिमिटेड मार्केट थी तो टीचर्स के पास बच्चे ज्यादा आ जाते थे, लेकिन अब कंपटीशन की वजह से कॉम्पिटिटर्स ज्यादा है मार्केट में, तो बैच साइज वो 400-500 का तो नहीं रहता, लेकिन स्टिल, स्टिल 80 से 100 बच्चों का तो बैच साइज आपको मिल ही जाता है। 80 टू 100 स्टूडेंट्स का बैच साइज आपको मिल जाता है in face to face classes. तो सर मेरा ये मानना है कि इतने बड़े face to face, uh, batch size में पढ़ना नॉट अ गुड डिसीजन, एक अच्छा डिसीजन नहीं है। video lectures में सर कोई बैच साइज की डिस-, कोई बैच साइज की लिमिट नहीं है, क्योंकि आपको प्री रिकॉर्डेड लेक्चर आपके घर पे मिल रहे हैं, तो बैच साइज से कोई मतलब नहीं है। आपको तो टीचर आपके अपना, आप अपने लैपटॉप पे, अपने मोबाइल पे, किसी भी तरीके से आप अपने लेक्चर को व्यू करिए, कोई बैच साइज की आपको दिक्कत नहीं है। आप ये मान के चलिए आप अकेले बैठ के पढ़ रहे हैं। हाँ, इसमें एक दो चीज बच्चे ये जरूर कर लेते हैं वीडियो लेक्चर में कि जैसे दो तीन दोस्त मिल गए, उन्होंने एक क्लास खरीद ली और दो तीन दोस्त मिलकर साथ में उस क्लास को देख रहे हैं, तो सर वो भी एक तरीका है, कॉस्ट बचाने का तरीका है। वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है कि वो कैसे डिसीजन लेता है। ऑनलाइन लेक्चर्स में, ऑनलाइन लेक्चर में सर ऑनलाइन लेक्चर एक तरीके से face to Face क्लासेस ही है, तो यहां पर भी बैच साइज की प्रॉब्लम आ सकती है, यहां पर भी बैच साइज की प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि एक ही प्लेटफॉर्म पे टीचर चाहे 80, 100, 200 कितने भी स्टूडेंट्स को जोड़ सकता है। लेकिन मैं एक आपको रिकमेंडेशन देना चाहूंगा कि ऑनलाइन लेक्चर्स आप तभी ज्वाइन करो, join only if there are 30 to 50 students. Online lectures जैसे जूम प्लेटफॉर्म हो गया, गूगल मीट हो गया, वो आप तभी ज्वाइन करना अगर 30 से 50 बच्चों का ग्रुप है। इससे ज्यादा ग्रुप है तो सर समझ लेना आपका टाइम खराब हो जाएगा और कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि कनेक्टिविटी इशू आता रहता है, कभी कोई डाउट पूछ रहा है, कभी कोई डाउट पूछ रहा है, तो सर वहां पर बहुत डिस्टर्बेंस रहती है, बच्चे हरकतें भी करते हैं, तो सर टाइम खराब करने वाली बात है। ऑनलाइन लेक्चर्स कम बच्चों का अगर हो, कम बच्चों का बैच मिल रहा है सर, तीस बच्चों का, उससे भी कम बच्चों का बैच मिल रहा है, पंद्रह बीस बच्चों का बैच मिल रहा है, बहुत अच्छी चीज है, कर लो ज्वाइन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जहाँ आपको लगे कि पचास बच्चों से ऊपर जा रहा है, चालीस बच्चों से ऊपर जा रहा है, तो सर मत ज्वाइन करो, shift to video lecture, video lecture ले लो, वो ज्यादा बेटर है। फिर दूसरा पैरामीटर डिस्कस हुआ बैच साइज का। Third parameter is your cost involved. Cost involve, cost involve मतलब फीस। अगर मैं क्लासेस की बात करूँ तो कॉस्ट इन्वॉल्व स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से होती है fees. Sir face to face classes में ह्यूज फीस इज इन्वॉल्व, बहुत ज्यादा फीस चार्ज, चार्ज करते हैं टीचर्स। एक एक सब्जेक्ट के सर मेरा तो सर चकरा जाता है, अठारह अठारह बीस बीस हजार भी टीचर चार्ज करते हैं। और सर करनी भी पड़ेगी, करनी भी पड़ेगी, टीचर पूरा पूरा अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहा है तो सर उनकी भी एक लिमिटेशन होती है, वो कर लेते हैं। सर झूठ नहीं बोल रहा, मैं भी चार्ज करता हूं, मैं भी चार्ज करता हूं, इतनी अठारह बीस तो नहीं, लेकिन बारह तेरह हजार रुपए मैं भी चार्ज कर लेता हूं अपने सब्जेक्ट के face to Face क्लासेस में। तो सर मेरे हिसाब से ये चीज ठीक नहीं है, ह्यूज कॉस्ट इन इन्वॉल्व, बहुत ज्यादा फीस होती है, तो सर ये थोड़ा सा एक ड्रॉबैक है। वहीं अगर मैं वीडियो लेक्चर की बात करूं तो आपकी जो फीस होती है face to Face क्लासेस के कंपैरिजन में सब्सटैंशियली डाउन हो जाती है, सब्सटैंशियली डाउन हो जाती है, मतलब आप कह सकते हैं लगभग आपकी फीस हाफ चली जाती है, आधी हो जाती है। मतलब अगर आपकी face to Face क्लासेस की फीस है पंद्रह हजार रुपए, सोलह हजार रुपए, तो वही कोर्स आपको वीडियो लेक्चर की फॉर्म में मिल जाएगा सात आठ हजार रुपए में, पैसा बच जाएगा वहाँ पर। प्लस फीस जो आपकी face to Face क्लासेस में इन्वॉल्व है वो सिर्फ आपकी क्लासेस की फीस इन्वॉल्व नहीं है सर। आप ट्रैवलिंग करोगे, मेट्रो में जाओगे, बस में जाओगे, कार में जाओगे, स्कूटी पे जाओगे, तो सर पेट्रोल का या टिकट्स का वो भी तो खर्चा इन्वॉल्व है, उसको भी तो फीस मान के चलो, तो दो दो तीन तीन हजार रुपए, चार चार हजार रुपए तो मंथली वैसे ही खर्च हो जाते हैं, तो वो भी आपकी फीस इन्वॉल्व हो जाती है। तो फीस का एक कंस्टेंट रहता है in the face to face classes. Video lecture में सर कोई ट्रैवलिंग एक्सपेंस नहीं है, नो ट्रैवलिंग एक्सपेंस, भाई ट्रैवलिंग एक्सपेंस तो खत्म हो गया, और फीस भी आपकी सब्सटैंशियली डाउन हो जाती है, आधी लगभग हो जाती है। सर online classes में, online classes में भी सर ट्रैवलिंग एक्सपेंस तो है ही नहीं, लेकिन फीस जो है वो आपकी वीडियो लेक्चर से थोड़ी सी ज्यादा है, वीडियो लेक्चर से थोड़ी सी ज्यादा होती है। अगर वीडियो लेक्चर आपको मिल रहा है सात आठ हजार रुपए का, तो face to Face ऑनलाइन में कह सकता हूं आपको हजार रुपए ज्यादा, मतलब नौ एक हजार रुपए तक का मिल जाएगा। तो हल्की सी वीडियो लेक्चर से ज्यादा जरूर है ऑनलाइन में फीस, लेकिन face to Face से अगेन कम है। लेकिन बेनिफिट क्या है सर, ऑनलाइन में अगेन ट्रैवलिंग एक्सपेंस इन्वॉल्व नहीं है, face to Face में होगा। तो ये एक पॉइंट आ गया। Fourth is your doubt support.
डाउट सपोर्ट। अब यहाँ पर आती है सर, अभी तक तो आप face to Face के अगेंस्ट बोल रहे थे, लेकिन ये वाला पॉइंट मैं face to Face का थोड़ा सा बेनिफिट ये देना चाहूँगा। सर डाउट सपोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो face to Face क्लासेस में डाउट आपका रिजॉल्व हो जाता है if batch size is low. अगर बैच का साइज छोटा है, मतलब face to face, face to face में बैच का साइज अगर 30 40 50 बच्चों तक का है तो स्टूडेंट का डाउट रिजॉल्व हो जाता है। लेकिन अगेन बैच साइज है 100-150 बच्चों का, तो सर डाउट रिजॉल्व करने में दिक्कत आएगी, क्योंकि टीचर के पास इतना टाइम नहीं होगा कि वो एक एक बच्चे का डाउट सॉल्व कर रहा है। तो अगेन कुछ ना कुछ डाउट अनरिजॉल्व रह जाता है। लेकिन स्टिल मैं ये बोलूँगा कि face to Face में डाउट रिजॉल्व हो जाता है। video lectures में डाउट रिजॉल्व सर थोड़ा सा दिक्कत है, थोड़ा सा प्रॉब्लम है। क्यों प्रॉब्लम है सर? यहाँ पर बच्चा अपना डाउट व्हाट्सएप के थ्रू, ईमेल के थ्रू, कॉल के थ्रू, सर कॉल पे तो टीचर इतनी इजीली अवेलेबल नहीं हो पाता, तो व्हाट्सएप के थ्रू, ईमेल के थ्रू, टेलीग्राम के थ्रू अपना कॉल पूछता है, तो अपना डाउट पूछता है, तो वो रिजॉल्यूशन होने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है। टीचर के पास कई सारे डाउट्स होते हैं तो वो एक एक डाउट को रिजॉल्व टाइमली नहीं कर पाता। तो मैं देखो इस चीज में, मैं इस चीज में आपसे ये रिकमेंड करूँगा आप लोगों को कि वो वाला टीचर ज्वाइन करो जो आपका doubt within 24 hours resolve कर दे। वही वाला टीचर ज्वाइन करो जो आपका डाउट 24 घंटे के अंदर अंदर रिजॉल्व कर दे। That would be your best decision. Sir बहुत दुख लगता है मेरे को, अभी मेरे को ही एक स्टूडेंट ने बताया कि सर मैंने, मैं टीचर का नाम नहीं ले रहा, सब्जेक्ट का नाम नहीं ले रहा, क्योंकि वो चीज ठीक नहीं रहेगी। मेरे को एक स्टूडेंट ने बताया कि सर मैंने एक video lectures लिए थे XIZ टीचर के, XYZ सब्जेक्ट के, एक हफ्ते से मैं डाउट पूछे जा रही हूँ टीचर से, लेकिन उसका रिजोल्यूशन मुझे नहीं मिला आज तक। अभी तक मेरा एक हफ्ता हो गया डाउट रिजॉल्व नहीं हुआ, और एक 10 दिन बाद उस टीचर का रिप्लाई आता है, डाउट रिजॉल्व होता है, तो सर तब तक तो बच्चा डाउट ही भूल गया अपना कि उसका क्वेश्चन क्या था। तो सर ये चीज ना ठीक नहीं है। ये चीज मैं बोलता हूं कि टीचर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कमी है। इस चीज में टीचर्स को, फैकल्टीज को सुधरना पड़ेगा कि अगर आप प्रॉमिस कर रहे हो स्टूडेंट को कि हम 24 आवर्स से 48 आवर्स में आपको डाउट का रिप्लाई देंगे, तो सर दो ना, दो। जब आप कह रहे हो तो उसको डाउट को रिजॉल्व करो। अगर नहीं करोगे तो सर मार्केट खराब हो रही है, बच्चा वीडियो लेक्चर पे, online classes पे ट्रस्ट नहीं कर रहा। ऑनलाइन में तो देखो फिर भी हो जाता है रिजॉल्व क्योंकि इंस्टेंट पूछा जाता है, तो सर वीडियो लेक्चर पे बच्चा ट्रस्ट ही नहीं कर रहा, इसीलिए तो नहीं कर रहा क्योंकि आप लोग डाउट रिजॉल्व नहीं कर रहे। तो सर डाउट का सपोर्ट तो देना पड़ेगा, डाउट का सपोर्ट तो आप लोगों को देना पड़ेगा। 24 आवर्स से 48 आवर्स सर इतने दिन में डाउट रिजॉल्व, इतने टाइम में डाउट रिजॉल्व कर दो, मतलब एक दो दिन में डाउट रिजॉल्व कर दो, सो that बच्चा भी आपके साथ कनेक्टेड रहे और बच्चे के साथ टाइमली इंटरेक्शन करते रहो। अपने आप को बहुत बड़ा मत समझो टीचर्स, मैं बाकी टीचर से बात कर रहा हूं, अपने आप को बहुत बड़ा मत समझो।
अगर आप बच्चों से कनेक्टेड हो तो सर उनसे चैट करो, उनसे डिस्कस करते रहो कि आपकी पढ़ाई कैसी हो रही है। तो सर बच्चे को ना एक अच्छा इंटरेक्शन लेवल मिलता है, उसको लगता है कि हाँ टीचर मेरे बारे में सोच रहा है, टीचर मेरे साथ पर्सनल कॉन्टैक्ट में है। तो सर ये तो हमें करना पड़ेगा। मैं करता हूं अपने बच्चों के साथ, आप किसी भी मेरे स्टूडेंट से पूछ लेना, मैं पर्सनली उनसे पूछता रहता हूं कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है, खुद पूछता हूं, डाउट रिजॉल्व भी जल्दी से जल्दी करता हूं। लेकिन खैर वो बातें अलग है, मैं अपना कुछ यहां पर बताऊंगा नहीं आपको, क्योंकि मेरे को एक जनरल गाइडेंस देनी है। तो सर वीडियो लेक्चर वही ज्वाइन करो जहां पर आपका डाउट विद इन 24 आवर्स या फिर मैक्सिमम 48 आवर्स में रिजॉल्व हो जाए, then only you can join the video lecture of that teacher. ठीक है, तो ये एक थोड़ा सा वीडियो लेक्चर में ड्रॉबैक आ जाता है, लेकिन फायदे बहुत है। फिर डाउट सपोर्ट के बाद अगला पैरामीटर जो हमें डिस्कस करना है सर स्पीड। स्पीड भी देखो एक पॉइंट रह जाता है कि स्पीड का मतलब क्या हुआ कि face to face क्लासेस में आपको टीचर की स्पीड के हिसाब से पढ़ना पड़ेगा। जिस स्पीड पे टीचर पढ़ा रहा है face to face में, जिस स्पीड पे टीचर पढ़ा रहा है और अगेन ऑनलाइन में जिस स्पीड पे टीचर पढ़ा रहा है आपको उसी स्पीड को कोप अप करके चलना पड़ेगा। देखो कुछ टीचर होते हैं थोड़ा स्लो पढ़ाते हैं, कुछ टीचर होते हैं हल्का सा फास्ट पढ़ाते हैं, तो टीचर आपके हिसाब से स्पीड को मॉडिफाई नहीं करेगा। जैसा टीचर पढ़ा रहा है आपको अपने हिसाब से टीचर के साथ साथ कॉपरेट करके चलना पड़ेगा। लेकिन वीडियो लेक्चर में सर फ्लेक्सिबिलिटी है इस चीज की, यू कैन इंक्रीज और डिक्रीज द स्पीड. आप स्पीड को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि टीचर स्लो पढ़ा रहा है तो आप 1.25 टाइम्स, 1.5 टाइम्स तक स्पीड बढ़ाकर लेक्चर देख सकते हो। और अगर आपको लगता है टीचर थोड़ा सा फास्ट जा रहा है तो आप हल्की सी स्पीड को कम करके भी पढ़ के चल सकते हो। वो टोटली डिपेंडेंट है ऑन स्टूडेंट। ठीक है जी। अगला जो पैरामीटर आता है that is your flexibility. Flexibility देखो, फ्लेक्सिबिलिटी मतलब जब मर्जी देखो क्लास, जब मर्जी क्लास देखो। सर face to Face में ऐसा कुछ नहीं है, जिस टाइम पे आपकी क्लास फिक्स्ड है उसी टाइम पे आपको क्लास देखनी पड़ेगी। ऑनलाइन लेक्चर में भी सर जिस टाइम पे आपकी क्लास फिक्स्ड है उसी टाइम पे आपको क्लास देखनी पड़ेगी, तो वहां पर तो कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। लेकिन वीडियो लेक्चर में फ्लेक्सिबिलिटी है, बच्चे का जब मन करे, बच्चे का जब मन करे वो क्लास देख सकता है। अगर बच्चा लेट नाइट रात को 2 बजे क्लास देखना चाहता है 2 बजे क्लास देखे, सुबह 4 बजे उठ के क्लास देखना चाहता है 4 बजे उठ के क्लास देखे, दिन में 3 बजे क्लास देखना चाहता है दिन में 3 बजे क्लास देखे, वो बच्चे के ऊपर है, वो उसकी खुद की फ्लेक्सिबिलिटी है। लेकिन face to Face और ऑनलाइन में सर टीचर डिसाइड करेगा टाइम, आपको उसी टाइम पे इंस्टीट्यूट में जाना पड़ेगा या फिर आपको उसी टाइम पे अपने लैपटॉप के सामने आना पड़ेगा, वो टीचर पे डिपेंडेंट है। इसी वजह से, इसी वजह से वीडियो लेक्चर में एक बच्चों की कमी क्या आ जाती है, डिसिप्लिन।
Sir discipline face to face classes और ऑनलाइन लेक्चर में हाई रहता है और वीडियो लेक्चर में बच्चा डिसिप्लिन टूट जाता है, उसका डिसिप्लिन खत्म हो जाता है, क्योंकि सर फ्लेक्सिबिलिटी है, अपने हिसाब से क्लासेस देख रहे हैं, अपने टाइम से देख रहे हैं, तो सर डिसिप्लिन की कमी आएगी आएगी। लेकिन face to Face में उसको पता है कि मेरे को मतलब एक सर पे ना डंडा है कि उसको उस टाइम पे जाना है या उसको उस टाइम पे लैपटॉप के सामने बैठना है, तो डिसिप्लिन में रहेगा बच्चा। इसमें मैं एक चीज बोलना चाहूँगा कि इससे हमें कुछ सीखने को भी मिलेगा। अगर आप वीडियो लेक्चर से पढ़ रहे हो और आपके अंदर डिसिप्लिन की कमी है तो सर इससे आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। क्या सीखने को मिलेगा? आप सेल्फ डिसिप्लिन होना सीख जाओगे, आपको किसी एक्सटर्नल मोटिवेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सेल्फ मोटिवेटेड होकर सेल्फ डिसिप्लिन में आना सीख जाओगे। और सर प्रोफेशनल कोर्स के अगर आप स्टूडेंट हो तो ये चीज आपके अंदर होनी बहुत जरूरी है। कल को आप क्वालिफाई कर जाओगे, ca बनो, CS बनो, CMA बनो, तो आपके सामने कोई डिसिप्लिन लेकर नहीं आएगा, आपको अपना डिसिप्लिन खुद क्रिएट करना पड़ेगा। तो सर क्यों ना आज से उसके बारे में तैयारी करें, क्यों ना हम पढ़ाई से ही उसके बारे में तैयारी करें, तो so that we will become a good professional. तो सेल्फ डिसिप्लिन अगर लाओगे तो सर वो ज्यादा आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अगेन video lectures में थोड़ा सा डिसिप्लिन की कमी बच्चे की रहती है, लेकिन वो बच्चा टाइमली इंप्रूव करके चल सकता है अगर वो चाहे तो। अगला जो पैरामीटर आता है that is your repeat telecast. Repeat telecast sir face to face में तो कोई रिपीट टेलीकास्ट नहीं, एक बार टीचर पढ़ा के गया काम खत्म, ऑनलाइन में भी एक बार टीचर पढ़ा के गया काम खत्म। लेकिन video lectures में, रिकॉर्डेड लेक्चर में रिपीट टेलीकास्ट है, क्योंकि हर कोई फैकल्टी दो व्यूज, डेढ़ व्यू, तीन व्यू अपने लेक्चर के देके चलते हैं। तो आप लेक्चर को अगर आपको कोई चीज नहीं समझ में आ रही है या कोई चीज <clears throat> आप चाहते हो कि आप भूल गए हो, तो आप लेक्चर को दोबारा अपनी मर्जी से कभी भी देख सकते हो। तो ये एक बेनिफिट है, ये एक बेनिफिट है। अच्छा, एक क्वेश्चन हो रहा था सर बुक्स का क्या रहता है, face to Face में जैसी बुक्स मिलती थी क्या हमें वीडियो लेक्चर में भी वैसी बुक मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी सर। Face to Face में अगर आपको हार्ड बुक्स मिलती थी वीडियो लेक्चर में भी हार्ड बुक मिलेगी, अगर नहीं मिल रही है तो सर ई बुक मिल जाएगी, और नहीं मिल रही है तो सर पीडीएफ मिलेगी, आप खुद डाउनलोड करके प्रिंट निकालो, जैसे मर्जी आप करो। Multiple options are available in the video lectures. और last but not the least is your technology involve. Technology involve sir face to face में तो किसी भी तरीके की टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व नहीं है। video lectures में आपकी टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व होती है, क्योंकि अगर pendrive मोड में आ रहे हो आप, अगर pendrive मोड में आ रहे हो तो आपको एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसके बाद आप उस सॉफ्टवेयर के अंदर अपने pendrive लेक्चर्स को देख सकते हो। और अगर आपको लेक्चर google drive पे मिल रहा है तो आप google drive पे आप जीमेल के थ्रू नॉर्मली जाकर लेक्चर को देख सकते हो। You just need a internet connection. Online classes में भी आ रहे हो तो आपको सर वो वाला सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा, जैसे जूम है तो जूम इंस्टॉल करना पड़ेगा, तभी आप उसकी मीटिंग को कंटिन्यू कर सकते हो, और साथ में आपको इंटरनेट कनेक्शन रिक्वायर्ड है। तो face to face connection, face to face classes में कोई टेक्नोलॉजी की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, लेकिन वीडियो लेक्चर्स और pendrive अपना ऑनलाइन लेक्चर्स में आपको टेक्नोलॉजी के साथ साथ चलना पड़ेगा। सर आज का ऐसा टाइम है कि हमें टेक्नोलॉजी के साथ साथ चलना पड़ेगा, क्योंकि फ्यूचर इज टेक्नोलॉजी, हर चीज टेक्निकल हो चुकी है।
कल को जब आप क्वालिफाई करोगे तो सर मैनुअल चीजें बिल्कुल खत्म हो चुकी है, टेक्नोलॉजी का जमाना है, टीचर्स टेक्नोलॉजी के साथ आ रहे हैं, तो सर बच्चों को भी टेक्नोलॉजी के साथ चलना पड़ेगा। और इंटरनेट कनेक्शन की इतनी कोई दिक्कत नहीं है, आजकल इंटरनेट कनेक्शन बहुत सस्ते हो गए। जियो जब से आया है, रिलायंस जियो जब से आया है, तो सर इंटरनेट कनेक्शन की इतनी प्रॉब्लम होती ही नहीं है, सस्ते सस्ते आजकल के प्लान है। इंटरनेट की स्पीड बहुत ज्यादा हाई मिल जाती है आजकल, इजीली मिल जाती है। पहले के टाइम में थोड़ी दिक्कत होती थी, स्पीड की इतनी अवेलेबिलिटी नहीं थी, कनेक्शन महंगे भी होते थे, लेकिन आज के टाइम में इंटरनेट कनेक्शन सस्ते भी हो गए हैं और स्पीड भी अच्छी खासी मिलती है। तो सर मेरे हिसाब से इंटरनेट कनेक्शन कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है आज के टाइम में, सबके पास वाईफाई लगे होते हैं घर पे, ठीक है जी। तो टेक्नोलॉजी के साथ साथ आपको चल के चलना पड़ेगा, ठीक है जी। और <clears throat> करंट सिनेरियो में अगर मैं बात करूं तो sir face to face classes में देखो, जैसा कि आपको पता है कि कोविड नाइनटीन का इंपैक्ट अच्छा खासा है इंडिया में, तो सर इस बीमारी वाली घड़ी में, इस कोरोना वायरस की सिचुएशन में face to face classes जाने में खतरा भी है, क्योंकि सर आपको ट्रेवल करके मेट्रो में जाना पड़ेगा, बस में जाना पड़ेगा, तो सर इंटरेक्शन रहेगा लोगों से, तो बॉडी के लिए भी नुकसान है। गर्मी इतनी ज्यादा पड़ रही है, बॉडी के लिए नुकसान है। घर बैठो, आराम से तसल्ली से पढ़ाई करो, अपने लैपटॉप पे लेक्चर्स देखो, लैपटॉप नहीं है मोबाइल पे लेक्चर्स देखो। सर लैपटॉप आजकल सस्ते सस्ते मिल जाते हैं, सस्ते सस्ते टैबलेट्स अवेलेबल हो जाते हैं, वो खरीद लो, नहीं तो अपने मोबाइल पे एंड्रॉइड ऐप पे लेक्चर देख लो, जैसे मर्जी करके लेक्चर देखो। अगर मैं google drive की बात करूं तो सर google drive मोबाइल पे भी चल जाता है, मोबाइल पे भी लेक्चर देखो। हाँ, आपको थोड़ा सा डिसिप्लिन जरूर क्रिएट करके चलना पड़ेगा। मान के चलो इस तरीके से पढ़ाई करो कि as if you are studying in face to face classes. अगर आपको पता है face to face classes सुबह सात बजे होती है, तो सर सुबह सात बजे वीडियो लेक्चर को खोल लो ना, वीडियो लेक्चर को खोल लो। स्टार्टिंग में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, आप फ्लेक्सिबिलिटी ज्यादा महसूस करोगे, लेकिन एक बार आप डिसिप्लिन होना शुरू हो गए आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। और एक और चीज मैं बता दूं, फाइनल में बच्चे को मजबूरी में वीडियो lectures पे जाना पड़ता है। अगर आप फाउंडेशन इंटरमीडिएट से तैयारी नहीं करोगे video lectures की, तो सर फाइनल में आपको दिक्कत आएगी वीडियो लेक्चर से पढ़ने में। अगर आपने तैयारी शुरुआत से करी हुई है तो सर फाइनल आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा वीडियो लेक्चर से पढ़ना, ठीक है जी। तो ये मेरी कुछ गाइडेंस थी आपको कि आप किस चीज में क्या फायदे हैं क्या नुकसान है। तो सर अब बच्चों को लग रहा होगा सर आपने तो video lectures और online classes के बारे में ही ज्यादातर बताया है, उसी के फायदे ही ज्यादा बताया है। सर सच में वही फायदे हैं, उसी का ही फ्यूचर है। Future is of video lectures only. तो सर मेरा जो पर्सनल रिकमेंडेशन है, दिस इज, देखो मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन है, डिसीजन आप लोगों का है, go for video lectures, go for video lectures. ये आपकी पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए। रिकॉर्डेड लेक्चर्स से पढ़ो, बहुत अच्छा डिसीजन है। और आप ऑनलाइन लेक्चर्स भी ले सकते हो। पॉइंट क्या है, आप बैच साइज और टीचर को देखकर लेना कि बैच साइज कम हो, बैच साइज अगर 20, 25, 30 स्टूडेंट्स का हो तो ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। और टीचर की भी आपको देखना पड़ेगा टीचर कैसा पढ़ा रहा है।
ठीक है जी, तो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है और ये मेरी पर्सनल गाइडेंस है। आई होप इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। सर ये बहुत मेजर इशू था जो मेरे को डिस्कस करना था, तो ये वीडियो आप अगर पसंद आती है तो सर इसको लाइक कर देना, और जितने भी आपके स्टूडेंट्स हैं जो कि इस चीज में कंफ्यूज रहते हैं या गलती से भी वो गलत डिसीजन ना ले लें, तो सर उन तक ये वीडियो पहुंचा दो। ठीक है, मैं नहीं चाहता, हाँ जी, मैं नहीं चाहता कि कोई भी बच्चा जल्दबाजी में या पुरानी चीजों को सुनते सुनते या किसी और की गाइडेंस सुनते सुनते, गलत गाइडेंस सुनते सुनते गलत डिसीजन ले बैठे। क्या होता है कि हमारे जो दोस्त वगैरह कुछ कर रहे होते हैं ना, हम भी उसी तरीके से चले जाते हैं। अगर दोस्त जा रहे हैं face to Face क्लासेस में तो हम भी चले जाएंगे face to Face क्लासेस में, चलो भाई उसके साथ साथ चले जाएंगे। नहीं सर, करियर आपका है, करियर आपका है, दोस्त थोड़ी ना आपको खा-, खाने के पैसे देगा, आपको खुद कमा के खाना है, आपको खुद पैसा कमाना है, आपको खुद अपना करियर बनाना है। तो सर डिसीजन भी आपका ही खुद का होना चाहिए, सोच समझ के सारे पहलू को देखकर स्मार्ट डिसीजन लेना। ठीक है जी, चलिए फिर आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी and thank you very much, आपने बड़ी पेशेंस से इस वीडियो को सुना होगा। तो मिलेंगे किसी अगली वीडियो में, till then take care of yourself, bye bye.